नाप्तुल की पाटशाला में आपका स्वागत है अगर कभी सिम कार्ट काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आपको टैबलेट को सुच आफ कर देना है और इसके बैक पैनल को ओपन करके लगे हुए सिम कार्ट को बाहर निकाल ले और उसे अच्छी तरह से क्लीन कर ले ये को सिम कार्ट लगाने के पहले आप ये भी चेक कर लें कि आपका सिम कार्ट एक्टिवेटेड है एक्टिवेटेड सिम कार्ट को अच्छी तरह से सिम स्लॉट पे लगा दे और पैनल को क्लोस कर दे और फिर दुबारा उसे री स्टार्ट करके देखे और कुछ सेकेंड तक वेट करें इसके बाद सिम कार्ड कनेक्शन इस्टैबलिश हो जाएगा और आप अपने टैबलेट को यूज करना शुरू कर सकते हैं अगर कभी टैबलेट चलते चलते हैंग हो जाए या फ्रीज हो जाए तो उसके लिए भी बहुती सिम्पल तरीका है टैबलेट को पावर आफ कर दे और फिर दस सेकेंड के बाद उससे री स्टार्ट करके देखे इसके अलावा जो भी ओपन अप्लिकेशन्स हैं उन सारी अप्लिकेशन्स को आप बंद कर सकते हैं जिन अप्लिकेशन्स को आप यूज नहीं करते हैं उसे अनिस्टाल कर सकते हैं इसके अलावा जो एप्लिकेशन्स एक्टिव होती है उनकी कैश मेमरी को भी क्लीन करना बहुत जरूरी होता है इस तरह से आप कैश को क्लीन करने के बाद टैबनेट को चलाके देखेंगे तो अच्छे तरीके से आप यूज कर सकते हैं इसके अलावा इंटर्नल मेमरी में जो भी डेटा स्टोर है चाए वो वीडियो हो या एप्लिकेशन हो या फोटोस हो फाइल्स हो जिन्हें आप यूज नहीं कर रहे हैं उन्हें आप डिलिट कर दें जिससे कि स्पेस क्लीन होगा और टैबलेट अच्छे से चलने लगेगा इसके अलावा आप चेक कर लें कि आपका एंडरॉइड वर्जिन जो टैबलेट में इंस्टॉल है अगर कोई भी अपडेट अवेलेबल है तो आप उसे अपडेट कर लें इसके बाद भी अगर आप अपने टैबलेट को पूरी तरह से क्लीन अप करना चाहते हैं तो फैक्टरी रिसेट को आप्शन यूज कर सकते हैं लेकिन reset करने के पहले ये ध्यान रखें कि अपने data को पूरी तरह से backup कर लें और उसके बाद इस तरह से factory reset करके tablet पूरी तरह से clean up हो जाएगा जो भी store data है जो भी cache data है जो भी waste data है वो सारा clean up हो जाएगा completely tablet empty हो जाएगा इसके बाद basic setup करने के बाद आप tablet को अच्छे से use कर सकते हैं अभी अगर camera अच्छे से picture नहीं ले रहा है या धुनले picture ले रहा है तो back side में दिये गए camera को clean अच्छे से clean कर लें और उसके बाद आप camera को use करेंगे तो अच्छे clean photo आएगे अच्छे करेंगे